जय माता दी दोस्तों। नवरात्र के नौ दिन भक्ति और साधना के लिए बहुत पवित्र माने गए हैं। इनके पहले दिन Shailputri की पूजा की जाती है। Shailputri हिमालय की पुत्री है। हिमालय पर्वतों का राजा है। वह अडिग है, उसे कोई हिला नहीं सकता। जब हम भक्ति का रास्ता चुनते हैं तो हमारे मन में भी भगवान के लिए इसी तरह का अडिग विश्वास होना चाहिए, तभी हम अपने लक्ष्य तक पहुंच सकते हैं। यही कारण है कि नवरात्र के पहले दिन Shailputri की पूजा की जाती है। माँ Shailputri ki kahani माँ Shailputri सती के नाम से भी जानी जाती है। इनकी कहानी इस प्रकार है। एक बार प्रजापति दक्ष ने यज्ञ करवाने का फैसला किया। इसके लिए उन्होंने सभी देवी देवताओं को निमंत्रण भेज दिया, लेकिन भगवान शिव को नहीं। देवी सती भली भांति जानती थी कि उनके पास निमंत्रण आएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। वो उस यज्ञ में जाने के लिए बेचैन थी, लेकिन भगवान शिव ने मना कर दिया। उन्होंने कहा कि यज्ञ में जाने के लिए उनके पास कोई भी निमंत्रण नहीं आया है और इसलिए वहां जाना उचित नहीं है। सती नहीं मानी और बार बार यज्ञ में जाने का आग्रह करती रही। सती के न मानने की वजह से शिव को उनकी बात माननी पड़ी और अनुमति दे दी। सती जब अपने पिता प्रजापति दक्ष के यहाँ पहुंची तो देखा कि कोई भी उससे आदर और प्रेम के साथ बातचीत नहीं कर रहा है। सारे लोग मुंह फेर लेते हैं और फिर उसकी माता उसे स्नेह से गले लगा लेती है। उसकी बाकी बहनें उसका उपहास करने लगती है और सती के पति भगवान शिव को भी तिरस्कार कर रही थी। स्वयं दक्ष ने भी अपमान करने का मौका न छोड़ा। ऐसा व्यवहार देख सती दुखी हो गई। अपना और अपने पति का अपमान उसने सहन न हुआ और फिर अगले ही पल उन्होंने वो कदम उठाया जिसकी कल्पना स्वयं दक्ष ने भी नहीं की होगी। सती ने उसी यज्ञ की अग्नि में खुद को स्वाहा कर अपने प्राण त्याग दिए। भगवान शिव को जैसे ही इसके बारे में पता चला तो वो दुखी हो गए। दुख और गुस्से की ज्वाला में जलते हुए शिव ने उस यज्ञ को ध्वस्त कर दिया। इसी सती ने फिर हिमालय के यहाँ जन्म लिया और वहाँ जन्म लेने की वजह से उनका नाम Shailputri पड़ा। Shailputri का नाम पार्वती भी है। इनका विवाह भी शिव से हुआ है। Shailputri का वास काशी नगरी वाराणसी में माना जाता है। वहाँ Shailputri का एक बेहद प्राचीन मंदिर है, जिसके बारे में मान्यता है कि यहाँ माँ Shailputri के सिर्फ दर्शन करने से ही भक्तजनों की मुरादें पूरी हो जाती है।
कहा तो यह भी जाता है कि नवरात्र के पहले दिन यानी प्रतिपदा को जो भी भक्त वहां Shailputri के दर्शन करते हैं उसके सारे वैवाहिक जीवन के कष्ट दूर हो जाते हैं। चूँकि माँ Shailputri का वाहन वृषभ है, इसलिए उन्हें वृषारूढ़ा भी कहा जाता है। इसके बाएं हाथ में कमल और दाएं हाथ में त्रिशूल रहता है।